ये ताना पर्णी और जेल से नहीं देखे एक एलो सरकार होपना है अन्याई नहीं देखे एक एलो सरी आवाज नमस्कार में मुहम्मत फेसल और आप देख रहें जनीत आवाज मद्य पर्देश के गुना में एक आदिवासी महिला को जला दिया जाता है वो भी जिन्दा वही दूसरी तरफ करनाटक में एक मुस्लिम युवक पर धारदार अत्यार से हमला होता है वही तीसरी तरफ यूपी के आयोध्या में हनुमान मंदिर में एक पुजारी का सर काट दिया जाता है अब ये तीनों खबरे हैं और इन तीनों खबरों को समझ ये कि अब आउट्रेज किस पर होगा जहां मध्य परदेश में कादिवासी महिला को जिन्दा जला दिया जाता है वो खबर तक नहीं बनती दूसरी तरफ करनाटक में मुस्लिम योक को दार दार हत्यार से जो मारा जाता है वो भी खबर नहीं बनती खबर कौन सी बनती है। खबर बनती है अयोध्या के हनुमान मंदिर के पुजारी की मैं यह नहीं कह रहा हूं कि वो भी नहीं बननी चाहिए थी लेकिन आप समझे मीडिया की ताकत को और जो लोग मीडिया में बेटे हैं उनकी मान सुकता हो जब मद्ये परदेश में गुना में एक आदिवासी महीला को जिंदा जला दिया जाता है तो इसको खबर को छिपा दिया जाता है वही करनाटक में जब मुस्लिम युवक को युवक पर हमला होता है उसको भी छिपा दिया जाता है लेकिन जब अयोद्या के हनुमान मंदिर में एक पुजारी की गला रेत कर हत्या कर दी जाती है जो निंदनिये हैं अभी उसकी जान जारी है उसके पीछे को लेकिन उसको हाइलाइट किया जा रहा है आप समझ ये चीज़ को क्योंकि महां से इनको फाइदा मिलना है मैं आपको ख़बरे बता दूँ कि कहां पर किस तरीके से क्या हुआ ये देखिए सबसे पहले हम तस्वीरे आपको नहीं दिखा सकते जिस तरीके से उनको जलाया गया है जो आदिवासी महिला थी वो बहुती दर्दनाक है बहुती निर्मम है उसको तस्वीरे नहीं दिखा सकते आप ये देखिए ब्रज राजपूत है उन्होंने लिखा है एमपी के गुनजले में दिल देहलाने वाली वारदाग आदिवासी महिला की जमीन पर कपज़ा करने कुछ लोगों ने उसे जिंदा जलाने की कोशिश की है महिला गंबीर है दो आरोपी ग्रफतार है यह समझ यह किस तरीके से उनकी जमीन पर कबज़ा किया जा रहा था उनका विरोध करने के बाद उनको जिंदा जला दिया गया तो आप इससे समझ सकते हैं यह देखे ट्राइबल आर्मी ने भी ट्वीट किया है जितना रामनाद कोविंद के राष्टपती बनने से दलितों पर अत्याचार कम हुआ उतना ही द्रोपदी मुर्मु के राष्टपती बनने के बाद आदिवासियों पर अत्याचार कम होगा मद्य परदेश के गुना में आदिवासी महीलों को जिन्दा जलाने की घटना और बरबरता बेहदी दुखद है आरोपियों पर कड़ी कारवाई की मांग करते हैं ये देखिए बरबरता साड़े छे बिगा जमीन को लेकर चल रहा था विवाद गुना आदिवासी महीलों को डीजल डाल कर जिन्दा जलाया 80% जुलश चुकी है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं पूरे देश में 36 गड़ों जारकांडों हर जगा आदिवासी की जो ट्राइबल से उनकी जमीनों पर कबज़े किया जाता है और जब वो विरोध करते हैं तो उनको नकसलवादी और त जिन्दा जलाने की कोशिश की गई जिसमें वो 80% से जुलश चुकी है लेकिन ये खबरे आपको मीडिया नहीं दिखाएगा वो मीडिया दिखाएगा तो सिर्फ अयोध्या में जो पुजारी मरे हैं उनकी खबर चलाएगा ताकि वहाँ से हिंदू मुसलिम हो सके और वो उ मिशन अमबेट कर हैं उन्होंने एक और एक और बहुत सर्मसार करने वाली खबर है मिशन अमबेट कर हैं उन्होंने ट्वीट किया है वाइस देयर नो आउट क्राई ओवर दिस मीडिया चैनल इंकुलोडिंग लिबरल आर नोट इवन रिपोर्टिंग इस होरिफिक जाती है और उसको खाड़कर फेक दिये जाता है क्योंकि सिर्फ वो एस सी थी आप अंदाजे लगाईए कि इनकी मान सिकता किस तरह कि वहीं दूसरी तरफ सुमिछ चोहान ने ट्वीट किया है एक के बाद एक दलित कार्य करता नेताओ प्रोफेसर और पत्रोकारों की घ्र जेपूर जाते हैं एक अंदोलन में सामिल होने के लिए उसके बाद उनको गिरफतार कर लिया जाता है और जेल भेज दिया जाता है उसी को लेकर आज दिल्ली में विकनेर हाउस का घहराव था भीमार्मी की तरफ से जिसको लेकर वहाँ पर उनके प्रतर्शन कार्यों को भ बड़ा किया है और जिसका फायदा आज बीजेपी के रूप में आरेसेस उठा रहा है तो ये बड़ी ख़बर थी और ये देखिए सत्य परकास भारती है उन्होंने ट्वीट किया है पहले आदिवासी महिला की छे बिगा जमीन पर कबजय किया फिर महिला पर डीजल डाल क जिन्दा जलाया वे चीखती रही आरोपी वीडियो बनाते रहे मध्य परदेश के गुना में बमोरी तहसील के धनोरिया गाउं में दबंगों ने एक आदिवासी महिला के छेवी का जमीन पर डबंगों ने कबजय किया तो ये दबंग जो लिखते है ना ये दबंग भी इ ट्राइबल आर्मी ने ट्विट किया है आदिवासी सही दिस्तल मानगण पर भगवा जंडा लगाना हमारे पूरवजों का अपमान है आदिवासी असमिता सुवविमान के साथ खिलवाड़ा बरदास नहीं किया जाएगा राजिस्तान सरकार वे इस्थानिय बासवाड़ा परसासन ततकाल परवाव से इस परकार के जंडे को हटाए हमारी मांग है भगवा मुक्त आदिवासी धरोवर तो आदिवासी धरोवर जो है वहाँ पर कुछ लोगों ने जो जातिवादी मान सकता के लोग है उन्होंने भगवा जंडा लगा दिया है और अब जो है संदिर के अंदर युवा का गला काट कर हत्या कर दी गई है जो बहुत पिड़ादाये है यूपी में लगादार सादू संतू की हत्याये होती है जो ये सावित कर रहा है योगी सरकार में कानून विवस्ता कितनी धोस्त है मनोच काका ने ट्वीट किया है तस्वीर हम आपको नहीं दिखा सकते हैं कि बहुत ही निर्मम है जिस तरीके से गला रेत कर हत्या की गई है तो आप इससे अंदाज लगा सकते हैं लेकिन ये वाली खबर जो है अयोध्य वाली हर को ट्वीट कर रहा है क्योंकि ताकि उनको जो है हिंदू-मुस्लिम एंगल मिले लेकिन अभी पुलिसिस की जाज में जुटी हुई है आरो पिकौन है ये नहीं पता चला लेकिन फिर से हिंदूों के नाम पर फिर से देश में उनमात फिलाने की एक कोशिश जारी है लेकिन आदिवासी और दलित को जब मारा जाता है जब इनका मुँ नहीं खुलता और ये देखिये आ और बताए जा रहा है कि नवीन जो है RSS का फोलोवर है और वो फेस्बुक वगेरा चलाता था एक्टिव रहता था और लगातार मुसल्मानों को गालिया देता था जिसका नतीजा ये हुआ कि करनाटक में एक मुसलिम योग पर धारदार हत्यार से हमला करकर उसकी जान लेने क कोशिश की गई तो आप इन तीनों खबरों को समझ ये और इन तीनों खबरों में सबसे जादा जो स्पेस मिलेगा मीडिया जिसको हाइलाइट करेगा वो होगा अयोध्या का हनुमान मंदिर में पुजारी का गला रेत कर हत्या करना लेकिन हमें अपनी खबरे दिखानी पर धारदार हत्यार से हमला किया गया इसके अलावा राजिस्थान में एक दलित बुजर्ग महीला की कबर खोद कर उनको वहां से निकाल दिया गया और कहा गया इसको अपने घर में गाड़ लो तो आप समझे ये जो विचक्त मान सकता है ये लोग कौन है यही आदिवासि जो आपके लिए बहुत जरूरी थी इस वीडियो पर आपकी क्या राह है आप अपनी राज जरूर दीजे शुक्रिया